नमश्कार आप देख रहे हैं खबर इंडिया मैं हूँ आपके साथ पूझा आए रुख करते हैं आज भी खास खबरों के और इंडर कॉंग्रेस सेवा दल द्वारा किसान बिल के विरोध में चंदर शेकर पटेल की नित्रित में वाहन रली निकाली गई जिसमें कॉंग्रेस सेवा दल की रास्टर सचव चंदर प्रकाश भाजपाईजी और प्रभारी दिनेश पांडे शामिल हुए यह रली चतावाद चौराह से लेकर देव गुराडिया तक निकाली गई जहां सेवा दल की सभा आयुजित की गई और भोजन विवस्था भी की गई सेवा दल की रास्टर सचव और मद्रप्रदेश यात्र प्रभारी चंदर शेकर पटेल ने बताया कि देश में चल रहे किसान कानून को लेकर यह यात्रा प्रदेश के हर हिस्से में निकाली जा रही है जिसमें मोधी सरकार द्वारा किसानों को ठगने का कानून बनाया गया है जिसका कॉंगरेस सरकार और सेवा दल विरोध करती है और यह यात्रा उसी के चलते निकाली जा रही है जो देश के हर हिस्से में जाएगी तो ये अजमेर में जब ये बैटा काहुत हुई तो ये जोलंद मुद्दा था जब किसान सडकों पर निकला इस पर काफी लंबी चर्चा हुई और सिवादल के राष्टी अद्दक चैदानी लाल जी देसाई जी ने सुनिया गांधी जी के अवहान पर मानी राहूल गांधी है मैं सिवादल का राष्टी सेची हूँ और मत्परदेश का परभारी हूँ जिम्मेदारी दी गई 28 तारीक को कांग्रेस का इस्थापना दीवस भोपाल में बनाया गया भारी संक्या में सिवादल उपस थी था और मानी कमल नाज जी ने लाला तिरंगा देकर सिवादल की कि किसान संगर सियात्रा को उन्हों ने जारी कि और सभी कांग्रेस दिएया कि के आप इस संगर सिहात्रा में उनका सयोग करें साथ क्षद्यां बनाए गई का प्रदेश चुंकि काफी विशाल यह प通णत है साथ अलग-अलग तुकड़ें बनाई गई उनमें से एक तुकड़ी जो आज यहां आपके गाउं में पहुंची है उसका नितुत कर रहे हैं दिने स्मांडे जी जो हमारे सेवादल के प्रदेश के हमारे एडिसनल हमारे अद्दक्च भी है और उनकी साथ सयोगी के रूप मे अदनِ गुबिंद व्यार जी हमारे साथ में है तो याज यात्रा यहां पहुंची जिसमें सिवादल के हमारे जीले के अद्दक चंसेकर पठेल जी बाई लक्श्मीन राना हमारे पाटक जी, हमारे सयोगी जो अने साथी आए वे हैं, हमारे मेबूबाई जी हैं, हमारे पहलाद महावर जी हैं, बहुत सारे हमारे साथी यहां पर हैं, जो इन सब कामों में सयोग उजयन के साथी हैं, यहां सब पजारे हैं, आए वे हैं, देखिए इस सेयातरा का मकसद बहुत साफ साफ है, मकसद यह है कि जो भी कानून रचे जाते हैं, बनाया जाते हैं, तो वो कानून का उद्देश होता है कि लोगों की भलाई, जिसके लिए कानून बनाया गया, उसका हित हो, वो समाज का कल्याण हो, यह भारत का पहला ऐसा एकलोता कानून है, कि जिसके लि इसको मोदी ने ठगा नहीं अब किसानों को ठगने के लिए वारे ब्रेइन इसका वारे अबानी अडानी के यह हमारे क्या कहते हैं सयोगी लोग आज हालत यह हो गई है कि आज इतने दिनों से किसान सड़कों में बेटा है अंदोलन कर रहे अच्छा मैं आपसे पूझना चाहता हूं कि मानी भीम्रावा रिटकर इस धर्ती में जनम उन्होंने लिया भारत के सहिवदान को रचा क्या भारत के सहिवदान पर क्या संसोदन नहीं है क्या अनुसुच्यों में अमे ले रहे हैं बहुत तकलीफ है अधर्णी हम तो चोते स्थम के रूप में आप से निवेदन कर सकते हैं आप सबसे हवान कांग्रेस करती है सेवादल करता है कि आप सचाई को सामने लेकर रहे हैं इसके गहरेपन को लेकर रहे हैं का जा रहा है कि कांग्रेस राधिती कर रही बाते ये विचादारा के लोग और ये कैंदर की सरकार से करती हैं इसलिए काला कानून वापस देना होगा जब तक वापस नहीं लिये जाएगा यह संगर्ष चलता पूर विदायक हूँ और यहां आपके प्रदेश का स्यवदल संगंटन का मैं यहां का प्रभारी हूँ कि किसान विरुधी कानून है इससे देश की आजादी को भेंकर खत्रा पैदा हो गया है कि हमारी आजादी खत्रे में है संपूर अर्थ व्योस्था नश्ट हो जाएगी इस और सारे देश के जो यह बहुत है वह चंद व्यापारियों के हाथों में चंद उद्यणपतीयों के हाथों में सिमट के रह जाएगा हम हर चीज के लिए कहीं ऐसा होगी कल हमको जब सेना के बैतन देना हो तो हमको अगानी से कहना पड़े कि स्रीमान जी इतना पैसा दे दो हमको बैतन देने हैं ऐसी इस्ठित आने की योर है इसलिए बहुत भारी संकट है देश में और इसी को देखते हुए समूचे पूदेस में यात्रा निकाली जा रही है किसांसंगर्च फ् Dé llam थ्यात्रा मन्ध प्रदेश पे साथ अस्थानों से आत्रा निकाली जा रही है कि सात्मी यात्रा को जिसका संचालन मैं कर रहा हूं ये खरगों से चलकर बुरहानपूर और खंडवा इंदौर होते हुए हर्दा जाएगी हर्दा से बैतूल और बैतूल से शिवनी मालबा हुर्शंगाबाद से भोपल पहुंचेंगे और 20 तारीको इस यात्रा क का समापन मुराइना में कमल लाजी प्रदेश अध्यच के द्वारा होगा मेरा नाम दिनेश पंडे में कारिकारी अध्यच मत्रदेश का अंग्रेश से वज़ा हुए फिलाल अभीकली बस इतना ही लगातार खबरों के लिया बने रही हमारे साथ नमस्कार